समाचार इंडिया के कार्यक्रम Sakshiyat में आपका स्वागत है। हर रविवार, बृहस्पतिवार और शनिवार प्रातः आठ बजे मेरे साथ।
Samachar India के माध्यम से मैं सभी दर्शकों को Navneet Arora, professor at IIT Roorkee प्रणाम करता हूं। आपके भले, आपके परिवार के भले की कामना करता हूं। और इस कामना के साथ आज इस विषय को लेते हैं कि बच्चों को अच्छे संस्थानों में, आईआईटीज़ में, एनआईटीज़ में या और हायर एजुकेशन के संस्थान हैं, वहाँ तक पहुँचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। कई लोग सोचते हैं कि ट्वेल्थ के बाद सोचेंगे, कंपटीशन इतना है कि ट्वेल्थ के बाद आप नहीं सोच सकते, बहुत पहले से सोचना पड़ता है। अगर आपको मालूम हो तो जो बड़े-बड़े संस्थान कोचिंग दे रहे हैं, बच्चों के लिए काम कर रहे हैं, वो सेवन्थ एट्थ से शुरू हो जाते हैं। उनकी मेंटरिंग, उनकी गाइडेंस के लिए सेवन्थ एट्थ से प्रयास करना शुरू कर देते हैं। ओवरनाइट आप एकदम डिसीजन नहीं ले सकते, पहले से आपको सोचना पड़ता है। ऐसा बहुत से लोग कर रहे हैं, कोचिंग का, ट्यूशन्स का, बुक्स का, अच्छे स्कूल्स का, अच्छे मेंटरिंग के लिए प्रयास कर रहे हैं। इसके साथ साथ मैं IIT में प्रोफेसर तो हुई, मैं यहाँ एक संस्था से भी जुड़ा हुआ हूँ, देवाश्रम के नाम से। बेटर लिविंग बेटर लाइफ, जीने की कला वहाँ सिखाई जाती है। उसमें हम ये सीखते हैं और सिखाते हैं इस बात को कि बच्चों का जो मानसिक विकास है, उनका जो लेवल लेके जाना है आपने, उसमें पढ़ाई का अपना योगदान है। कैसी बुक्स हों, कैसी कोचिंग हो, कैसी स्कूलिंग हो, कैसे टीचर्स हों, उसके साथ साथ एक पक्ष बहुत ज़रूरी है जो कई बार छूट जाता है, वो है उनकी सोच। सोच आपकी परफॉर्मेंस को, आपके रिजल्ट को बहुत प्रभावित करती है। इसलिए हम इस बात पर जोर देते हैं, प्रैक्टिस करवाते हैं और करते भी हैं खुद, कि हमेशा हर परिस्थिति में पॉजिटिव रहने का, सकारात्मकता का अभ्यास पड़ जाए, शुरू से एक पॉजिटिव सोच के साथ। जैसे फॉर एग्जांपल हम कहते हैं, एक बच्चे के मन में आता है मैं कर सकता हूं, और दूसरे मन में आता है मैं नहीं कर सकता। दोनों गलत नहीं है। जिसने मैं कर सकता हूं वो पॉजिटिव है और प्राय वो कर लेता है, लेकिन अंदर से डाउट रहता है, डर रहता है कि मैं नहीं कर सकता, मैं शायद ना कर पाऊं, मेरे बस का नहीं है। यू आर नेवर रॉन्ग, आप कभी गलत होते ही नहीं है। जब आपने पहले ही सरेंडर कर दिया कि मैं नहीं कर सकता, तो वाकई में आप नहीं कर सकते। कई बार पेरेंट्स डाउट में रहते हैं, बच्चा पॉजिटिव हो भी, वो भी एक ऑरा एक क्रिएट करते हैं नेगेटिव। उसको लोग कहते हैं कि बच्चा एग्जाम देने गया हुआ है तो मुझे बड़ी चिंता रहती है उस समय, बच्चा स्कूल गया तो चिंता रहती है, मार्केट गया तो चिंता रहती है, कोचिंग कर रहा है तो चिंता रहती है, परफॉर्म कर पाएगा नहीं कर पाएगा, सेफ घर आ पाएगा नहीं आ पाएगा। ये सब चिंताएं जो हम एज ए पेरेंट्स, ऐसे माता पिता के रूप में करते हैं, हम सोचते हैं बहुत बड़ी सर्विस कर रहे हैं। नहीं, ये अपने आप में डिसर्विस है। हम नेगेटिविटी को न्योता दे रहे हैं, बुलावा दे रहे हैं। हमेशा हमें पॉजिटिव रहने की जरूरत है। कभी भी डर भय में नहीं जिए। अब डर भय की लहरें उस तक पहुंचा रहे हैं। हमेशा पॉजिटिव रहें, अच्छा सोचें, अच्छा ही होगा, विश्वास रखें। ये करना बहुत जरूरी है क्योंकि तरंगों का बहुत बड़ा खेल है। We are very good receivers and very very good emitters. हम बहुत अच्छे रिसीव कर सकते हैं लहरों को और बहुत अच्छे से एमिट कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं, ग्रहण भी करते हैं, छोड़ते भी हैं लहरों को, वाइब्रेशंस को। हम नेगेटिव वाइब्रेशंस को लेते हैं और नेगेटिव को ही देते हैं, पॉजिटिव लेते हैं तो पॉजिटिव देते हैं, because life is an echo. जीवन, हमारी लाइफ प्रतिध्वनि है। जैसा हम लेते हैं वैसे ही देते हैं और जैसा हम देते हैं वैसा लेते हैं। इसलिए पॉजिटिव होना हमारे लिए ऑप्शन नहीं है, सकारात्मकता हमारी कोई चॉइस नहीं है, ये कंपल्शन है, मजबूरी है। अगर आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए जीवन में तो हम सबको बहुत ज़रूरी है कि अपने बच्चों के लिए पॉजिटिव रहें, उन्हें पॉजिटिव रखना, रहना सिखाएं, उनके लिए पॉजिटिव ही सोचें, अच्छा ही सोचें। इसके साथ अपने थॉट प्रोसेस पे भी काम करने वाला है। घर का माहौल बहुत असर डालता है बालक के ऊपर, उसकी परफॉर्मेंस के ऊपर, उसके रिजल्ट के ऊपर। कितनी अच्छी कोचिंग हो, कितना अच्छा स्कूल हो, कितनी अच्छी बुक्स हो, कितना अच्छा बच्चा पढ़ ले, और घर में माता पिता का सामंजस्य नहीं है, अंडरस्टैंडिंग नहीं है, एक दूसरे सम्मान से बात नहीं करते हैं, प्यार से बात नहीं करते हैं, तो एक नेगेटिव ऑरा क्रिएट होगा जिसमें बच्चे की परफॉर्मेंस नीचे जाएगी ही जाएगी। बहुत बच्चा परेशान हो जाता है उस माहौल को देख के, चाहे वो कहे चाहे नहीं कहे। तो बहुत ज़रूरी है बच्चा भी करे, पेरेंट्स भी करें। एक काम जो करने वाला है वो ये है कि दूसरों के लिए अच्छा सोचें, दूसरों की बुराई, पड़ोसी की, रिश्तेदार की, किसी के भी रिलेटिव की, किसी क्लास फेलो की, क्लासमेट की नेगेटिविटी को डिस्कस मत करें। जितनी हम नेगेटिविटी को डिस्कस करते हैं, नकारात्मकता को डिस्कस करते हैं, बातचीत करते हैं, बुराई करते हैं किसी की, तो हम खुद नेगेटिविटी को अपने अंदर खींचते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, जिससे आपकी परफॉर्मेंस, आपकी लाइफ, आपकी सोच, आपके व्यवहार सब पे असर पड़ता है। तो एक आदत डालने की जरूरत है कि दूसरों के गुणों को देखो, उनकी अच्छाई को देखो। गुण सबके अंदर है, बुराई भी सबके अंदर है, नो डाउट, लेकिन हम देखते क्या हैं? जो देखते हैं हम उसी को खींचते हैं अपनी तरफ। जब हम बुराई को देखते हैं, बुराई को welcome कर रहे हैं, खींच रहे हैं अपनी तरफ, और खुद बुरे बनते हैं, पता ही नहीं चल रहा कि हम बुरे क्यों बन रहे हैं, हम इतने परेशान क्यों हैं। परेशानी के कारण हमारा सोच है कि हम खींची बुराई रहे हैं, खींची नेगेटिविटी रहे हैं। तो जरूरत है कि हम पॉजिटिव सोचें, अभ्यास डालें, बच्चे को पॉजिटिव चीजें बताएं।
किसी के सामने अच्छी बात कर लेते हैं, आए गए रिश्तेदार संबंधी पड़ोसी किसी बड़ा अच्छे व्यवहार करते हैं, लेकिन उसके जाने के बाद उसकी बुराई शुरू कर देते हैं। तो ये नकारात्मकता के बीज बो रहे हैं, माहौल को गलत कर रहे हैं। इसलिए बहुत जरूरी है कि घर का माहौल पॉजिटिव हो, गुणों को देखें। और दूसरी बात, जो हम सेवाएं, उपकार, मेहरबानियां पाते हैं जिंदगी भर दूसरों से, माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, फौजी, पड़ोसी, किसान, मजदूर, कितने रूप में, कोई धोबी का काम करता है, कोई माली का काम करता है, कोई दूध लाता है हमारे लिए, दिन रात हम सेवाएं पा रहे हैं। पशु हमारे लिए सेवाकारी बन रहे हैं, पौधे हमारे लिए सेवाकारी बन रहे हैं, ऑक्सीजन दे रहे हैं, शाक सब्जी दे रहे हैं, फ्रूट्स दे रहे हैं हमें। कितनी हम सेवाएं पाते हैं, हवा से कितनी सेवा पाते हैं, सांस नहीं ले सकता उसके बिना मैं जिंदा नहीं रह सकता मैं। हवा से, पानी से, सूरज से, धरती से, मिट्टी से कितनी सेवाएं पाते हैं। हम सारा दिन अगर देखें, हमारी सारी एक्टिविटीज़, हमारा सारा जीवन, हमारी सारी पर्सनैलिटी दूसरों की सेवाओं की बदौलत है। तो एक अप्रोच, एक एटीट्यूड बन जाए thanks giving का, कि हम कहें कि भौतिक जगत का भी शुभ हो, क्यों हमारा सेवाकारी है, वनस्पति का शुभ हो, पशु जगत का शुभ हो, मनुष्य जगत का शुभ हो, ये भाव हमारे अंदर कृतज्ञता का जाग आए, thanks giving हमारे अंदर आ जाए, तो इतनी पॉजिटिविटी बन जाती है घर में, माहौल में। खाना खाते हुए धन्यवाद दें, कुछ पहना है कपड़े को धन्यवाद दें, पौधों को धन्यवाद दें, व्हीकल पे गए, गाड़ी में गए, कोई बस चला रहा है उसको धन्यवाद दें। धन्यवाद का भाव अगर होगा, टीचर्स के प्रति होगा, फिर पुस्तकों के प्रति होगा, राइटर्स के प्रति होगा, संस्थान के प्रति होगा। When you are grateful, nature gives you more blessings. तो खुद ऐसा करें और बच्चों को भी ब्लेसिंग्स की तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करें। और तीसरी बात, अपने अंदर सेवा का भाव रखें। इससे नेचर की हेल्प बहुत मिलती है, कुदरत की। अगर हम एक ब्रॉडर होलिस्टिक व्यू रखते हैं कि मेरा बच्चा बन जाएगा, बड़ा अफसर बन जाएगा, IIT से करेगा और फिर जॉब करेगा, बहुत पैसा कमाएगा, एमएनसी में जॉब मिलेगी, करोड़ों रुपए का पैकेज होगा, करेगा क्या? उसका विजन नहीं है। अगर ये विजन हो कि अच्छा पढ़ेगा, अच्छा कमाएगा, लायक बनेगा, तो चार आदमियों का भला करेगा, किसी के एजुकेशन में हेल्प करेगा, किसी के धन से हेल्प करेगा, किसी भूखे का पेट भरेगा। एक होलिस्टिक अप्रोच के लिए चलिए तो सही, आप बच्चे को भाव डालिए उसके अंदर, अपने जीवन जी के दिखाइए, फिर देखिए नेचर की, कुदरत की कितनी हेल्प मिलती है आपको उस रास्ते में आगे बढ़ने के लिए। तो सकारात्मकता, पॉजिटिविटी अपने अंदर, परिवार के अंदर, उस बच्चे के अंदर डालकर एज ए टीम सबके शुभ की भावना लेते हुए, सबका शुभ चाहते हुए, सबका शुभ करते हुए बढ़िए, तो पढ़ाई अच्छे से होगी, रिजल्ट अच्छे से आएगा, शिक्षा में हम अच्छे से आगे बढ़ पाएंगे, बच्चों को आगे बढ़ा पाएंगे और पॉजिटिव रह पाएंगे। तो हम सब ऐसा कर सकें, सबका शुभ हो, हमारे बच्चों का शुभ हो, उनका शिक्षा के क्षेत्र में विकास हो उनका आध्यात्मिक विकास हो, स्पिरिचुअली ग्रो करें, एक अच्छे इंसान बने। कुछ भी बनने से पहले एक अच्छा इंसान बनना बहुत ज़रूरी है। तो बहुत बहुत शुभकामना कि हम सब की संतान, हमारे बच्चे एक अच्छे इंसान बने, एक अच्छे नागरिक बने और शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे संस्थाओं से पढ़कर अच्छा अच्छा जीवन जिएं, अच्छी जॉब्स करें और सोसाइटी और समाज और देश के भले के लिए काम करें, आपका नाम रोशन करें, अपना नाम रोशन करें, देश का नाम रोशन करें। ऐसी शुभकामना के साथ मैं समाचार इंडिया के माध्यम से पुनः कभी आपके साथ मुलाकात होगी, बातचीत होगी किसी अन्य विषय को लेकर। तब तक के लिए सबका शुभ हो, भला हो आपका।
समाचार इंडिया के कार्यक्रम Sakshiyat में आपका स्वागत है। हर रविवार, बृहस्पतिवार और शनिवार प्रातः आठ बजे मेरे साथ।